Brought to you by Tecno Camon 30 series.
Indore में धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकर हटाने को लेकर अब शहर काजी इशरत अली ने अपनी नाराजगी जताई है। काजी इशरत अली ने इसको लेकर कलेक्टर से मुलाकात की और इस कार्रवाई का विरोध किया। उन्होंने कहा कि केवल धार्मिक स्थल पर क्यों ऐसी कार्रवाई की जा रही है? अगर कार्रवाई करनी है तो सरकार पहले डीजे और धर्मशालाओं में बजने वाले लाउड स्पीकरों पर कार्रवाई करे।
अमल होना तो दूर की बात है, तमाम धार्मिक स्थलों से माइक उतरा दिए गए। सुप्रीम कोर्ट ने जो गाइडलाइन दी उसके हिसाब से अनुमति देना चाहिए, वही मांग हमने भी कलेक्टर साहब से करी है।
क्या आश्वासन दिया कलेक्टर साहब?
जी सर,
क्या कहा है कलेक्टर साहब?
आगे कार्रवाई करने के लिए बोला उन्होंने, प्रॉमिस करा उन्होंने।
क्या मानक क्या होने चाहिए, कौन से किस मानक पे अभी खरा नहीं उतरा प्रशासन?
55 डेसिमल का सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहीं नहीं कहा है कि आप अपने धार्मिक स्थलों से माइक उतराएं, है ना।
अनिल भाई थोड़ा नीचे।
वॉल्यूम। दूसरी बात, मेरा सबसे आम लोगों की शिकायत है कि सड़कों पर जो डीजे बजते हैं इतने ख़तरनाक बजते हैं कि कान फट जाएँ, उस पर भी रोक लगना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
धर्मशालाओं में जो रात देर देर तक बाजे बजते हैं उस पर भी रोक लगना चाहिए। धार्मिक स्थल ने क्या रोक रहा है कि उसको आप निकाल रहे हैं आप?
काजी साहब, लेकिन मंदिर और मस्जिद दोनों जगह से उतारा जा रहा है।
हाँ हाँ, दोनों की बात कर रहा हूँ मैं।
जी
धार्मिक स्थल मतलब सब धार्मिक स्थल है, इनका क्या कसूर है भाई?
जी
आप देखें शादियों में इतनी ज़ोरों से डीजे बजते हैं कि कान फट जाता है सड़कों पर। पाबंदी हो सब पे हो, धार्मिक स्थल क्यों टारगेट पे लाएं?
जी।
और जो सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है उसके मुताबिक अमल होना चाहिए, हमारी मांग है।
किस तरह का अमल चाहते हैं आप?
सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइन दी है कि 55 डेसिमल से ज़्यादा का इस्तेमाल नहीं कर सकते धार्मिक स्थल पे। हम तैयार है, 55 से कम रखेंगे।
हालांकि इस मामले में Indore कलेक्टर आशीष सिंह ने साफ किया है कि जो भी कार्रवाई हो रही है वो शासन के आदेश के आधार पर की जा रही है।
देखिए, अभी वर्तमान में जो शासन के निर्देश हैं, जो लाउडस्पीकर हटाने संबंधित, उस संबंध में उनके द्वारा चर्चा करी गई है और इस संबंध में स्पष्ट है कि जो शासन के निर्देश हैं उनका पालन करना सभी के लिए अनिवार्य है और उनका पालन करने संबंधी दिशा निर्देश प्रदान किए गए।
सर, उनका कहना है 55 डेसिमल तक परमिट है।
सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का पालन नहीं हो रहा, उनका कहना है कि।
देखिए, सभी शासन के जो निर्देश हैं और जो सुप्रीम कोर्ट के पहले के आदेश हैं उसी आधार पर शासन के निर्देशों का निर्देश जारी किए गए थे और उसी के तहत हमारे द्वारा कार्रवाई करी जा रही है।
आपको बता दें कि मोहन सरकार की पहली कैबिनेट बैठक में ही धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकर हटाने का फैसला लिया गया था। हालांकि शुरू में लाउडस्पीकरों को हटाया गया था, लेकिन बीच में प्रशासन ने धार्मिक स्थलों पर लाउडस्पीकर हटाने का काम काफी कम कर दिया था। फिलहाल एक बार फिर राज्य के धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकर को हटाने का काम तेजी से हो रहा है। Indore से धर्मेंद्र कुमार शर्मा की रिपोर्ट, mp tak।